हेलो एवरीवन, मेरा नाम है पुनीत कुमार शर्मा और मैं आपके लिए रीजनिंग पढ़ाता हूँ। कल काफ़ी सारे बच्चे NRA CET की नोटिफिकेशन के बाद डिस्ट्रैक्ट हो रहे थे। मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आए कि सर इस पर एक वीडियो बना दीजिए कि क्या ये होने वाला है, नहीं होने वाला, तो इसका आपकी तैयारी पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और आप डिस्ट्रैक्शन से बच जाएं। बेसिकली इस, इस बात को ध्यान रखते हुए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो जो भी बच्चा बैंक की तैयारी कर रहा हो, रेलवे की तैयारी कर रहा हो, एसएससी की तैयारी कर रहा हो, अगले चार पाँच मिनट में मैं कोशिश करूँगा अपना इनपुट आप तक पहुँचाने का, कि बेस्ट चीज़ें आप तक पहुँचा पाऊँ कि ये आने वाला है कि नहीं आने वाला है, इससे आपकी लाइफ पर, आपकी प्रोफेशन पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ध्यान से सुनिएगा, चार पाँच मिनट का वीडियो होगा। सबसे पहले तो 2024 से NRA CET लागू होगा कि नहीं होगा, ये हमारा क्वेश्चन है। न्यूज़पेपर में कटिंग आई और उसके बाद सब जगह ये चल रहा है कि सर NRA CET आने वाला है, आने वाला है, आने वाला है। तो पहले थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि ये क्या सडनली आ गया कि 2024 के लिए एकदम से कल नोटिफिकेशन आ गया और अब लागू हो जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। 2020 दिसंबर से बात हो रही है इसके रिगार्डिंग, 2020 से, मतलब इनको प्रिपरेशन करने के लिए 2020 मिल गया होगा, 21 मिल गया होगा, 22 मिल गया होगा, 23 भी आधे से ज़्यादा ऑलमोस्ट चला गया है। तो ऐसा नहीं है कि हवा हवा में बातें चल रही हैं, क्योंकि अब तो ये चीज़ें होने वाली ही हैं, तो इसके लिए प्रिपेयर रहिए, है ना। तो प्रिपेयर रहिए कि ये हो जाएगा, क्योंकि दो, दो तीन साल हो गए इसको, और ऐसा भी नहीं उससे पहले भी बातें चलती रही हैं। अब ये कब से होगा ये तो नहीं पता, लेकिन हाँ अब थोड़ा ज़ोरों पर है चीज़ें, क्योंकि इस बार साफ-साफ लिखा हुआ था कि ऑलमोस्ट प्रिपरेशन कंप्लीट है, मैंने यहाँ पर लिखा भी है। तो बैंक हो या एसएससी हो या रेलवे हो, सेम सिलेबस होगा, ठीक है, डिसाइडेड हो चुका है। वहां पर क्लियरली लिखा था सेम सिलेबस है, डिसाइड है, बस बताया नहीं है अभी इन्होंने, बताया नहीं गया है, सेम सिलेबस डिसाइड हो चुका है। तो आप प्रिपेयर रहिए, 2024 में हो सकता है कि आपको NRA CET के थ्रू ही एग्जाम देना पड़े। अब इसमें एक हवा क्यों बनाए कि सर 2024 में जो NRA CET आएगा तो हमारा क्या नुकसान है या हमारा क्या फ़ायदा है। हम ध्यान से चीज़ों को समझते हैं, हम समझदार हैं, ग्रेजुएटेड बच्चे हैं, हम लोग पढ़े लिखे बच्चे हैं, तो ध्यान से समझते हैं। देखिए होगा क्या इससे, साल में दो बार एग्जाम होगा, साल में टू टाइम एग्जाम होगा। एग्जाम तीन लेवल पर होगा, टेंथ लेवल पर, ट्वेल्थ लेवल पर और ग्रेजुएशन लेवल पर। हाँ, ऐसा नहीं है कि जो ग्रेजुएटेड हो या पोस्ट ग्रेजुएटेड हो वो तीनों एग्जाम नहीं दे सकता, वो तीनों लेवल के भी एग्जाम दे सकता है। साल में दो बार एग्जाम होगा, एक होगा मई जून में, एक होगा नवंबर दिसंबर में। इसका मतलब पहले तो ये क्लियर कर लेते हैं, अगले साल 2024 तक आप अप्रैल तक तो निश्चिंत फ्री हैं। इस साल के जितने आपके एग्जाम है वो सारे आपके इसी पैटर्न पर होने, तो अभी तो कोई चेंज है ही नहीं। और मार्च, मार्च तक भी आप फ्री हैं, अप्रैल तक भी आप फ्री हैं, मई जून में होगा, होगा तो ठीक है। अब होगा क्या इसमें, आप जो भी स्कोर लेकर आएंगे, मान लेते हैं कभी-कभी आपका एग्जाम अच्छा जाता है, कभी-कभी खराब भी जाता है। अब जो भी आपका एग्जाम आप तैयारी कर कर देकर आते हैं, तो क्योंकि अब तो तैयारी करके देके आओगे, अब तो हर महीने तो एग्जाम होगा नहीं, अब तो साल में छः महीने में एक बार एग्जाम होगा, फिर दोबारा होगा। आप प्रिपेयर करके आते हो, पूरी शिद्दत के साथ मेहनत करके आते हो, तो आपका स्कोर तीन साल तक वैलिड रहेगा। पहले तो इसमें से पॉजिटिव निकालते हैं कि अगर हमने N R A C E T आया और हमने बढ़िया हम तैयारी कर रहे हैं जैसे कि आप कर रहे हो और हम एक डिजर्विंग कैंडिडेट हैं, तो पहला पॉजिटिव तो ये गया कि हमने जो स्कोर हमारा आया वो तीन साल तक वैलिड है और वो बैंक में भी वैलिड रहेगा, एसएससी में भी वैलिड रहेगा और रेलवे में भी वैलिड रहेगा। बहुत सारे बच्चों के लिए ये पॉजिटिव साइन हो सकता है, है ना। तो इसके अलावा अगर आपका एग्जाम खराब होता है तो आप दोबारा एग्जाम देंगे जो कि छः महीने बाद आएगा। तो अब अननेसेसरी आप फॉर्म फिल करने से शायद बचेंगे, है ना। दूसरी चीज़ एक और ये है कि अब बार-बार फॉर्म फिल करने के पैसे नहीं देने पड़ेंगे आपको। हर बार फॉर्म आ रहा है, हर बार पैसे दे रहे हैं, हर बार फॉर्म आ रहा है, हर बार पैसे दे रहे हैं, तो उसके झंझट से भी आप बच जाएंगे। तो ये बेसिकली चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। अब मैं कुछ और प्रोज एंड कॉन्स आपके लिए बता देता हूँ यहाँ पर दोस्तों। बार बार फॉर्म फिल नहीं करना पड़ेगा, बार बार जीरो से शुरू नहीं करना पड़ेगा। हाँ, एक और चीज़ ये ध्यान रखना पड़ेगा कि मेंस अभी भी अलग ही देना पड़ेगा आपको। आपको ऐसा नहीं है कि प्री वाला ही मेंस देना पड़ेगा, मतलब आपको एक ही बार में हो गया तो हो गया, नहीं। जब पहला ये प्री वाली स्टेज है, प्री वाली एसएससी की अलग है, बैंक की अलग है, रेलवे की अलग है। मेंस में जब आप जाएंगे और आप बैंक में नौकरी लेना चाहते हैं तो मेंस बैंक का आप अलग देंगे, ऐसा नहीं आप वही वाला दे देंगे। तो मेंस के लिए दोबारा से आपको तैयारी करके पेपर निकालना पड़ेगा अलग से, वो अलग कॉम्पिटिशन होगा आपका। इसके अलावा सिलेबस, अब सिलेबस में आपको डिस्ट्रैक्शन हो सकता है कि यार सिलेबस क्या होगा, मैं तो अच्छा खासा ये वाला तैयारी कर रहा था। तो यार कंपटीशन लेवल में ना, जब आप चाहे बैंक की तैयारी करो, चाहे रेलवे करो, चाहे एसएससी का करो, मैंने तीनों लेवल में पढ़ाया, बैंक में भी, रेलवे में भी, एसएससी में भी। मैथ्स भी देखा है, इंग्लिश भी देखा है, जीए भी देखा है, है ना, रीजनिंग भी देखा है, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट। आप अगर देखोगे ना, देखो ग्रेविटी सब्जेक्ट की कितना डेप्थ में पूछता है, कितना कम पूछता है, कितना ऊपर ऊपर से पूछता है, वो तो अलग हो सकते हैं, लेकिन टॉपिक ऑलमोस्ट सेम होते हैं। कुछ जगह टॉपिक्स ऐड ऑन हो जाते हैं, कुछ जगह टॉपिक्स कम हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप उसके लिए मतलब आपको दो दो तीन तीन साल तैयारी करनी पड़ेगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। मतलब ये है अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हो तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें तो आप कर ही रहे हो जो आपकी मेंस में काम आने वाली है। तो ऐसा नहीं है जो आप पढ़ोगे सब बर्बाद हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो मेंस में तो फिर भी आपको मेंस निकालना पड़ेगा, नौकरी चाहिए बैंक में तो फिर भी मेंस निकालना पड़ेगा। तो जो आप पढ़ रहे हैं वो सब वैलिड है, जैसे आप पढ़ रहे थे वैसे ही पढ़ते रहिए। लेकिन अगर प्री लेवल की बात करें तो शायद वहां पर कुछ लिमिटेड टॉपिक्स होंगे, लिमिटेड चीजें होंगी, लिमिटेड सिलेबस होगा जो सबके लिए कॉमन होगा, है ना। और जब भी ऐसी चीजें आती हैं तो थोड़ा बहुत फायदा किसी का, थोड़ा बहुत नुकसान होता ही है। लेकिन हम ऐसा मान के चलें कि बैंक का सिलेबस सबसे ज्यादा अपडेटेड रहता है।
बैंक का सिलेबस सबसे ज़्यादा अपडेटेड है, तो हमेशा आप थोड़े बहुत फ़ायदे में ही रहेंगे, नुकसान में नहीं रहेंगे। तो थिंक पॉजिटिव, जो हो रहा है अभी फिर भी 2023 में आप जान झोंक दीजिए। जितने भी एग्जाम है, एसबीआई है अभी आपका लगा हुआ है, आरबीआई असिस्टेंट भी शायद आ जाए, अभी पीएस के एग्जाम लगे हुए और अभी जिनके भी मेंस लगे हुए हो, जी जान इन्वॉल्वमेंट कर दीजिए और सिलेक्शन ले लीजिए। हम चेंज से डरे ना पहले तो, और जो होना होगा वो वैसे भी कंट्रोल में नहीं होगा, ना आपके ना मेरे। तो फिलहाल मेहनत करते हैं। अब एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि ढाई करोड़ लोग अप्रॉक्स पेपर भरेंगे, तो ढाई करोड़ लोगों का पेपर भरवाया कैसे जाएगा, पेपर लिया कैसे जाएगा एक साथ, तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि कितने दिनों तक वही चलता रहेगा। पता लगा दो दो तीन तीन महीने वही पेपर ही चले जा रहा है। तो चीज़ें हैं, चेंज हो रही हैं, होप फॉर द बेस्ट. आप अपना 2023 का जो तैयारी कर रहे थे इस साल एग्जाम निकालिए और अगले साल के लिए निश्चिंत ये रहिए कि जो आप पढ़ रहे हैं वो व्यर्थ नहीं जाएगा। बेसिकली ये है मकसद कि मेरा वीडियो बनाने का, जो आप पढ़ रहे हो वो व्यर्थ नहीं जाएगा। और फिर से एक और बात क्लियर करूँ, मेंस आपको फिर से देना पड़ेगा अलग, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने ये वाला एग्जाम निकाला और इसमें स्कोर कार्ड आपका मेंस में भी वैलिड रहेगा। बस मेंस आप एग्जाम देकर आओगे और मेंस के बाद आपका सिलेक्शन के लिए, मेंस के लिए आपको फिर से पेपर देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि मेंस नहीं होगा, ठीक है। तो बैंक वालों को बैंक का मेंस देना ही पड़ेगा, ये केवल प्री तक के लिए वैलिड है ये वाला आपका फॉर्म, ठीक है दोस्तों। तो ग्रेजुएशन लेवल के लिए अलग एग्जाम, ट्वेल्थ के लिए अलग एग्जाम, टेंथ के लिए अलग अलग एग्जाम, ये चीज़ें 2020 से हो रही हैं, सडनली नहीं आई है और उम्मीद है इस बार ये हो जाए, है ना। ऐसा लग तो रहा है, प्रतीत हो रहा है। तो wish you all the very best. और डिटेल इन्फॉर्मेशन जैसे भी मिलेगी मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। मकसद मेरा केवल एक था कि मैं आपको कहीं ना कहीं डाइवर्ट होने से बचाऊं। तो 2024 का 2024 तक देखेंगे, 2023 वाले प्रिपरेशन करने वाले ऐसे ही लगे रहिए, जो 2024 में बैंक देख रहे थे वो भी ऐसे ही लगे रहिए, क्योंकि मेंस तो फिर भी देना ही पड़ेगा। तो आप अपने मकसद से हटिए मत, ठीक है। बस एक पॉजिटिव ये और है कि कभी-कभी कुछ बच्चों का एसएससी में भी सिलेक्शन हो सकता है, रेलवे में भी सिलेक्शन हो सकता है, अगर उनका मन है तो वहाँ पर भी जाकर वो फॉर्म, फॉर्म अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग वहाँ पर भी एग्जाम देकर आ सकते हैं। और वैलिड तीन साल तक है, हो सकता है आपने स्टार्टिंग में बच्चा जोश जोश में बढ़िया तैयारी करके पेपर देता है, ज़्यादा अच्छा एग्जाम आपका ज़्यादा अच्छे नंबर आएंगे तो तीन साल तक वैलिड है, जाओ हर बार मेंस देकर आओ, ठीक है, और सिलेक्शन ले लो यार। चलिए, thank you so much, love you all, जय हिंद जय भारत। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट. और क्लासेस बैंक की से चल रही थी वो चलती रहेगी, सुबह नौ बजे मेंस, शाम को छः बजे प्री की क्लास। आइए अपनी प्रिपरेशन में और चार चांद लगाइए। Thank you.